भारत से बांग्लादेश को प्याज का निर्यात फिर से शुरू। बांग्लादेश ने महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश से अठासी टन से अधिक प्याज से लदे ट्रकों को अपने क्षेत्र में प्रवेश की अनुमति देना शुरू कर दिया है, जो पहले पश्चिम बंगाल सीमा के पास पेट्रापोल भूमि बंदरगाह पर रुके हुए थे। यह घटनाक्रम बांग्लादेश में विरोध प्रदर्शनों के कारण उत्पन्न व्यवधानों के बाद हुआ है, जिससे सीमा पार व्यापार प्रभावित हुआ था। निर्यातक अब शिपमेंट के साथ आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन बांग्लादेश को नई खेपों के बारे में सतर्क हैं और स्थिति के स्थिर होने तक प्रतीक्षा करना पसंद कर रहे हैं। हाल की चुनौतियों के बावजूद बांग्लादेश भारतीय प्याज के लिए एक प्रमुख बाजार बना हुआ है, जो वित्त वर्ष शेर में भारत के कुल 1.6 मिलियन टन प्याज निर्यात का साढ़े परसेंट हिस्सा है। मई में निर्यात प्रतिबंध हटाने के बाद भारत सरकार ने 550 डॉलर प्रति टन का न्यूनतम निर्यात मूल्य लागू किया है। साथ ही मुख्य सब्जियों पर 40 परसेंट निर्यात शुल्क भी लगाया है। बांग्लादेश को भारत के निर्यात पोर्टफोलियो में मिर्च, अंगूर, संतरे, गेहूं, कपास, दालें आदि शामिल हैं। घरेलू मोर्चे पर भारत सरकार ने बफर स्टॉक के लिए बाजार मूल्य पर लगभग 0.46 मिलियन टन प्याज खरीदा है, जिसका लक्ष्य 0.5 मिलियन टन है, जो वित्त वर्ष थर्टी की तुलना में काफ़ी अधिक है। चालू वित्त वर्ष के लिए खरीद मूल्य थाउजेंड हंड्रेड थर्टी थ्री रुपये प्रति साइड किलोग्राम है, जो पिछले वित्त वर्ष के वन सेवन ट्वेंटी फोर रुपये प्रति स्टैक किलोग्राम के मूल्य से 64 परसेंट अधिक है।